नमस्कार जी मैं मन्जू और आप सब कैसे हैं आज अगस्त की 26 तारीक है और मैं अपने बहन भाईयों से कुछ उनों ने जैसे कोई बहुत सारे कोमन स्वाल पुछ हैं तो उनके थोड़े से जबाब दूँगी यह बिंडी के बारे में बताऊंगी तो बिंडी का मैं यह अप स्पेरिमेंट के तोर पे बिंडी लगाई थी और इनको बलिक मिंटी observations में जयुक्ति यह बहुति है अगर हम ठोड़ी есनद करें गौवर की खार वगरह डालें तो तो कितना है वहलोगा। यह चोट चोट में पौली बैग मही और एक वहला यह क्ति यह चोट चोट होो जोक्त सकती यह लेयो आश... यह देख पा रहे हैं आप यह देखिए सिर्फ एक्सपेरिमेंट के तोर पे यह मैंने यह ग्रू की थी और एक चोट चोटे पॉली बैग में इतने इतने सारे यह प्लांस मैंने इकठे-कठे लगा दी है तो अगर एक लगाई होते जैसे यह देखो एक चोटा सा पॉली रपांच किलो साल आला है और कितना यह धाली है ब्रू कर्द काफि किया वाson में आद अंधर के और मित्ती में मीट फोल्ड कि परोग है उसमी ओर लग रहा था यह अगर प्लांट नहीं हो तो इसके साथ मैंने एक गेंदे के लगा दें तो यह वी उत्रा इंग.." चोटा सा और इसमें इक ठे चार प्लांट लगया तीन भिंधि नगा दिए और एक गेंदे का और इसमें भी और उसमें भी दो ऐसे मतलब सब में इसी तरह से लगाए हुआ है मैंने और भिंडी लेखे और कुछ नहीं बलिक मिट्टी अगर इनमें और मैंने चड़ाई होती खाद पानी दिया होता पानी तो देती हूँ खाद गहरा तो इनकी बहुत अच्छे से ग्रोथ होती और अभी मैं जूआ नहीं मिट्टी थोड़ी मिल्स ज्यादा नीचे और इसके बावजूद यह नहीं श्यम lange नहीं परे आपनी अच्छे यह है देखे आप यह देखे यहation improving यह देख brace तो जो मेरे बहनबाई लगाने के शुकीन है वो इस तरह से पोली बैग में कुछ जैदा मिट्टी भर लें और इनको गोवर के खाद बगारा और कमपोस्ट बगारा का इस्तेमाल करें तो यह बहुत यह अच्छे रिजल्ट दे सकती है तो यह देखो कितने अच्छे से यह ल और यह कुछ इस तरह से यह लग रहे है तो यह देखपा रही हैं कितना असान बिंडी लगाना बस लगा दो और जब इस पर फूल ठोड़ाने लगे तो आप खाद बगारा यह सकते हो तो यह बिंडी का अपडेट्ट को मैं आरे बिंडी लगाई थी और ये मेरे मिर्ची की प्लांट पे देखो मिर्ची पकी ये पूरी पक गई है और मेरा ना इनको मन नहीं कर रहा तोड़ने का बिल्कुल भी ऐसे मुझे फरे प्लांट वे लालाल मिर्चे ये ऐसे फूलों की तरह दिख रही है तो मैंने ये कुछ ऐसे रहने दिया है मुझे बहुत ही खुबसूरत लग रही है क्योंकि बिंडी का प्लांट लगाना तो बहुत ही असान है और जल्दी ये फ्रूट भी देने लगता है तो ये देखे कितना संदर लग रहा है ना बिल्कुल फूलों जैसे लग रहे हैं ये जैसे फूल होते हैं बहुत ही खुबसूरत लग रहा है तो मुझे तो देखना अच्छा बड़ा लग रहा है तो आपको पता नहीं ये पसंदर है क्यों ये लाल मिर्चे बिल्कुल फूलों जैसे लग है ये जैसे फूल लगे वो रहते हैं और ये मेरे जिनिया के फूल ब और यह बहुत रंबे टाइम टिके रहते हैं और मेरे गार्डवन में मॉर्निंग लॉरी भी खिल रहा है यह देखिंगे कितना सुदर कितना प्यारा लग रहा है बहुत अच्छा लग रहा है इनको देखना बहुत भी गयर नहीं करने प्रतेस के यह देखा आपने बहुत इखुशूरत बहुत सुन्दर लग रहा है तो यह मेरे कई बाइबेन पूछते हैं कि हमारे हविसकस पे बड्स नहीं आ रही हैं और फ्लार्ज में आते हैं तो यह देखिए मेरे पताने कोई 25-30 होंगे इस पे बड्स लगे होंगे इतने पूरे वर्ट्स वर्ट्स पूरे आई हुआ हैं तो इनको अपने धूप में रखना है जहां पर अगर सुबह की 6-7 गंटे की धूब मिल जाती है तो यह बहुत अच्छे से खिलती हैं यह देखो धेर सारे वर्ट्स पूरे आएं और फूल भी इन पे खूब आए अच्छे दोब की ज़रूरत नहीं है पर जब इसके प्लांट्स मैंने फूलों के लिए इनको दूप में रखा है तो यह दनीय को बैचारे को सहना पड़ा तो यह दनीय भी मेरा खराब हो गया पीला हो गया बिल्कुल ज्यादा गर्मी से तो क्योंकि दनीय को इतनी तेज दूप की जरूरत नहीं होती है तो मैंने गलत जगे में इसको ग्रो कर दिया तो इस डिब्बे में ही साइड में लगा रही है तो अब इसको तो तेज दूप चाहिए ज्यादा दूप चाहिए तो यह देखो कितने सारे धेरों इतने खिल रहे हैं और ना कोई इस पे कीड़े का अट आप खुद ही देख लीजिए पता नहीं मैं दिखा पारी हूं कि दूप आ रहे हैं तो इतनी सारी डिरू इस पे बर्ट साइए और कितने सारे हो लाएं तो मैंने पता नहीं गिंड़ी थी 25 से ज्यादा मेर को यह लगे गिनने में मैंने देखे हैं खुब सारे जितनी भी पूरे आ रहे हैं यह सारे सब में आ रहे हैं तो बस आपने इसको अपने प्लांट को धूप में रखना है जहां पे धूप आ रही हो आपके उस जगे में इसको रखें और यह मेरा प्लूमेरिया का देखो यह भी एक छोटे से डिब्बे में प्लास्टिक के डिब्बे में ग्रोओ कर रखा हुआ तो इसकी कितने अच्छी ग्रोध हो रही है हालाकि इसकी गलत टाइम पे मैंने कटिंग कर दी थी जब जिस टाइम फूल आने का टाइम हो रहा था पर एक ही ब्रांच इसकी निकली और एक खलकी सी साइड में जरासा अभी फुताब आया है बनिकली नह नहीं खिल रहे हैं, हलांकि घास भूस भी इस पे निकल आया है, बिलकुल भी केर नहीं करने परती, बस पानी देती हूँ मैं इसमें, एक वारी जो लगाए थे, लगाए थे, और इतने सारे फूल, धेरों फूल, कब से खिल रहे हैं, ये मेरे गाडन में, ये देखा आपने, बहुत में, और ये पीटूनिया भी, ये भी काफी दिनों से खिल रहे हैं, ये देखा आपने, ये मेरे पीटूनिया और ये जो कल, गुलाब पे मैंने वीडियो गनाया था, बहुती, संदर प्यारे, तो होप करती हूँ कि बिंडी पे आज का वीडियो मेरा पसंदर समदाया वगर जो मेरे बहन बाई जब लगानाचाहते हैं जब बहयं गर उसी इसिली ग्रो कर सकते हैं इसकर साथ बिल्कुल भीकियर करनी पड़ती कुह करना पड़ता और बल्यकि मैंने तो कुछ भी इस पर ज्यादा मिटी की जुरूरत है इसको और खाथ की जरूरत और मेरे पास है नहीं और मैंने डाला नहीं तो भी यह इतना अच्छे से फ्रूट दे रही है और एक चीज मैं और दिखाती हूँ वो मेरी किसी बहन की फर्माईश थी यह मेरे दो अडेनियम के प्लांट जो रहे गे थे तो वो यह कल मैंने गरो किया है ये मेरी किसी बहन ने पुछा था कि उनको आप दिखाएं, तो ये हैं वो, तो बहुत दिनों से वो टोकरी में ही पड़े होए थे, और मैं लगानी पा रही थी, तो ये फिर इस तरह से हैं, तो दो-दो ये अभी लगाएं, तो इनकी जब अच्छे से ग्रोथ हो रहोने लग कर पाई नहीं, तो वो पता नहीं कब तक ये नीचे ही पड़े रह जाते हैं, तो अब करती हूं कि आज का मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा, और जो मेरे बहन भाई, उनके गुडल पे फूल नहीं आ रहे हैं, वो अपने प्लांट को, अपने पोट को, सुबे की 5-6 आपको फूल नहीं आ रहे हैं, ये वर्ड्स नहीं बन रहे हैं, तो धूप चाहिए उनको, और आपको लगता है कि आपका प्लांट जो है कमजोर है, अच्छी हेल्थ नहीं है, तो आप उसमें गोगर की खाल डालिए, कंपोस्ट डालिए, और वो मठा डाल सकते हैं, जिसक में दवा सकते हैं, पोट में, तो भी बहुत अच्छे से रिजल्ट आते हैं, नमस्ते जी, शुक्रिया,